यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहां पर मैं बहुत सारे मेडिकल से रिलेटेड लेक्चर डालता रहता हूं।
ठीक है, तो आप सभी लोगों की डिमांड पे ELISA test को मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। आप सभी लोग डिमांड कर रहे थे ELISA test क्या होता है, तो आज हम लोग जो वीडियो में डिस्कस करेंगे वो करेंगे डेफिनेशन ऑफ ELISA test क्या है, ELISA test कितने टाइप से होते हैं, कौन कौन से ELISA test कैसे कैसे लगाते हैं, दैट्स एवरीथिंग. बहुत ज़्यादा चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की वीडियो में, और अगर आपने, मैं प्रॉमिस करता हूँ, ये वीडियो अच्छे से समझा है तो आपको ELISA test में कभी भी डाउट नहीं होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में एक्सप्लेन किया गया है, आप अच्छे से समझिए। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का टॉपिक। देखो ELISA क्या है। ELISA ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किसी भी प्रकार के एंटीजन का यूज़ करके किसी भी एंटीबॉडी का पता लगाया जा सकता है और एंटीबॉडी का यूज़ करके एंटीजन का पता लगाया जा सकता है। समझिएगा, कोई भी ELISA एक ऐसी टेस्ट है जिसमें एंटीजन का इस्तेमाल करके एंटीबॉडी का पता लगाऊंगा और एंटीबॉडी का टेस्ट यूज़ करके एंटीजन का पता लगाऊंगा। ELISA एक प्रकार का antigen antibody reaction test ही होता है, मतलब इसमें मैं रिएक्शन करवाऊंगा। आप ऐसा समझिएगा, आप पहले यहाँ देखिए, ये सपोज that human body है। ह्यूमन बॉडी के अंदर मैं आपको बताता हूँ, ह्यूमन बॉडी के अंदर जब भी कोई ऑर्गेनिज्म एंटर करेगा, सपोज that human body है, इसके थ्रू जैसे स्टार शेप में कोई एंटीजन है, इसके अंदर एंटर करा, तो इसके अंदर क्या है, इम्यून सिस्टम है, और इम्यून सिस्टम में क्या है, वाई शेप की एंटीबॉडी होती है। अब सपोज that ये स्टार शेप एंटीजन यहाँ आया है, तो ये हमारी इम्यूनिटी क्या करेगी, इसको किल करेगी, वाई शेप की एंटीबॉडी प्रोड्यूस होगी। तो ओवरऑल जो मरीज है, जो पेशेंट है, जिसको बीमारी हुई है, उसकी बॉडी में एंटीजन भी प्रेजेंट है और एंटीबॉडी भी प्रेजेंट है। ठीक है, एंटीजन भी प्रेजेंट है और एंटीबॉडी भी प्रेजेंट है। अब देखो, कोई भी ह्यूमन में या तो एंटीजन होगा या एंटीबॉडी होगी, दोनों तरह की चीज़ें प्रेजेंट होगी। तो हम या तो एंटीजन का इस्तेमाल करके एंटीबॉडी का पता लगा लेंगे या एंटीबॉडी का इस्तेमाल करके एंटीजन का पता लगा लेंगे। ठीक है, ये आपको मैं मोर क्लियर आगे करता हूँ, हम लोग आगे बढ़ते हैं यहाँ से। ठीक है, I hope कि ये चीज़ समझ में आई होगी आपको। अब देखिए यहाँ पे आप लोग, ELISA एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कि किसी प्रकार के एंटीजन का यूज़ करके एंटीबॉडी का पता लगाया जाता है और एंटीजन का यूज़ करके एंटीजन का पता लगाया, एंटीबॉडी का इस्तेमाल करके एंटीजन का पता लगाया जा सकता है। ठीक है, आगे आपको चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा मैं। देखिए इंग्लिश में, in ELISA by using a antigen for detection of antibody and also use antibody for detection of antigen. ठीक है, वही बात जो मैंने आपको ऊपर एक्सप्लेन हिंदी में की हुई है। नेक्स्ट लाइन देखिए, इस प्रक्रिया को, ये लाइन बहुत अच्छे से समझिएगा आप, इस प्रक्रिया को देखने के लिए एक एंटीबॉडी के साथ एंजाइम को जोड़ दिया जाता है, इसीलिए इस प्रक्रिया को Enzyme linked immunosorbent assay कहते हैं।
Enzyme linked, enzyme linked हो जाता है इम्यूनो, इम्यूनो मतलब एंटीबॉडी के साथ। क्या होगा एक्चुअल में मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे हमने वाई शेप की, वन मिनट मैं आपको इसको डार्क करके दिखाता हूँ, ठीक है। अपन ने यहाँ पे वाई शेप की एक एंटीबॉडी ली हुई है। वाई शेप की एंटीबॉडी के साथ में यहाँ पर ये ई एंजाइम जोड़ दूंगा तो इसे क्या बोलूँगा, एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी। ये मैं ऑलरेडी मार्केट में मिलते हैं, मैं ऑलरेडी बने बनाए वहाँ से रीजेंट के रूप में इनको ले सकता हूँ, ठीक है। अब देखो मैं आप अब ये एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी है ना, ये आपको आगे इस्तेमाल होगी, कहाँ पे होगी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये एग्जांपल आपको समझ में आया कि एक ह्यूमन बॉडी है, ह्यूमन बॉडी के अंदर एंटीजन भी होता है और एंटीबॉडी भी पाई जाती है। अब या अब आप कंफ्यूजन मत होना कि बॉडी में से क्या निकाला। जब भी मैं ब्लड निकालूंगा तो ब्लड के अंदर एंटीबॉडी भी है और एंटीजन भी है, दोनों क्वालिटी है उसके यहाँ। आप देखो types of ELISA, direct ELISA test, indirect ELISA test और एक होता है sandwich ELISA test. एक और होता है कॉम्पिटिटिव, बट वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। अब देखो direct ELISA test, indirect ELISA test और sandwich ELISA test. ELISA test को सामान्यतः तीन भागों में डिवाइड किया गया है, डायरेक्ट ELISA, इनडायरेक्ट ELISA और sandwich ELISA. डायरेक्ट का मतलब ही आपको क्लियर होता है कि हाँ कोई टेस्ट डायरेक्टली किया जा रहा है, इनडायरेक्ट मतलब किसी का इस्तेमाल करके किया जा रहा है। सैंडविच, आप लोगों ने सभी ने सैंडविच खाया होगा, नीचे ब्रेड रहता है, बीच में उसका मसाला रहता है, ऊपर से फिर ब्रेड रहता है। तो आप लोगों ने जो सैंडविच देखा है उसी टाइप से मैं ELISA, मतलब नीचे एंटीबॉडी, बीच में एंटीजन और ऊपर से एंटीबॉडी, तो वो एक सैंडविच की तरह दिखाई देता है। मैं आगे एक्सप्लेन करता हूँ आपके इनके टाइप। देखिए नंबर वन पे है आपका डायरेक्ट ELISA test. अब देखो डायरेक्ट ELISA test क्या होता है, ये समझिएगा बहुत अच्छे से। Direct ELISA test, direct ELISA test में डायरेक्टली किसी एंटीबॉडी का यूज़ करके एंटीजन का पता लगाया जाता है, इसीलिए इसे डायरेक्ट ELISA test कहते हैं। फिर से रिपीट करता हूँ, आप पॉइंट पे ध्यान दीजिएगा। डायरेक्ट ELISA test बोल क्यों रहा हूँ, क्योंकि मैं किसी एंटीबॉडी का डायरेक्टली इस्तेमाल करके डायरेक्टली लगा रहा हूं। अब ये डायरेक्ट का क्या मतलब है, पहले इंग्लिश में देख लीजिए। In this method antibody are use for detection of antigen. अब देखो इस पैराग्राफ को हम लोग फॉलो करेंगे। देखो आपका एंटीजन है, एंटीजन जो कि सीरम में प्रेजेंट है। सबसे पहले माइक्रो, एक माइक्रोटाइटर प्लेट होगी, ठीक है। आप लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे इस तरह की जो माइक्रोटाइटर प्लेट है, ये इसको ELISA प्लेट भी बोलते हैं। अगर आपको दिख रहा हो तो इसके बीच में छोटे-छोटे वेल्स दिए हुए हैं, ये ELISA की प्लेट होती है, इसमें हम रीएजेंट डालेंगे, ठीक है। तो अब देखिएगा, सबसे पहले वो जो माइक्रोटाइटर प्लेट थी ना, इसमें एंटीजन सीरम जो कि प्रेजेंट है, नंबर वन पहले मैंने डाला एंटीजन, जो कि पेशेंट का, जैसे कि पेशेंट का मैंने जो मरीज आया है वो मरीज बोल रहा है मुझे कोई बीमारी है, तो आपने ELISA करो। आप ELISA करोगे कैसे, आपने उसका ब्लड निकाला, सीरम को सेपरेट किया। अब उस सीरम को पहले आप माइक्रोटाइटर प्लेट जो आपने देखी थी ना अभी, उसमें डालो और सीरम को वापस निकाल दो। उसमें सीरम में एंटीजन प्रेजेंट रहता है तो वो एंटीजन क्या होगा, सरफेस से बाइंड हो जाएगा। Step number two, enzyme linked antibody. अब देखो नंबर टू यहाँ पे, अब इसमें मैं क्या डालूंगा, एंजाइम से जुड़ी हुई एंटीबॉडी को डाला मैंने, उसके बाद डालूंगा सबस्ट्रेट नंबर थ्री पे। अब ये सबस्ट्रेट करेगा क्या, कलर चेंज कर देगा यहाँ पे, ठीक है। देखो आपने हमेशा अगर एक चीज़ पढ़ी होगी, आपने पहले भी पढ़ी होगी, तो एक वो होती है लॉक एंड की थ्योरी, ताला और कुंजी परिकल्पना, जिसमें क्या होता है जब भी एंजाइम के साथ सबस्ट्रेट जुड़ता है तो वो कलर बनाता है। इसीलिए तो मैंने यहाँ पे एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी का इस्तेमाल किया था। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले Direct ELISA Test में पहले पेशेंट का सीरम डाला, फिर सीरम को बाहर निकाल दिया तो एंटीजन आके जुड़ गया। फिर मैंने enzyme link directly enzyme linked antibody डाल दी तो वो एंटीबॉडी किससे जुड़ गई, एंटीजन से जुड़ गई। अब इसमें एंजाइम लिंक था तो ऊपर से मैं सबस्ट्रेट डालूंगा तो क्या होगा, कलर बन जाएगा। इन केस यदि उस मरीज के सीरम में कोई एंटीबॉडी नहीं थी, एंटीजन नहीं था, तो वो एंटीजन इसके साथ जुड़ता नहीं, एंटीजन नहीं जुड़ता तो एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी नहीं जुड़ती, ये नहीं जुड़ती, सबस्ट्रेट डालते तो कलर नहीं बनता, मतलब कलर नेगेटिव होता है, ठीक है। फिर से रिपीट कर देता हूँ, Direct ELISA Test में डायरेक्टली एंटीबॉडी का इस्तेमाल करके डायरेक्टली ही तो यूज़ कर रहे हैं ना, एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को हमने डायरेक्टली ही डाला और डायरेक्टली पता कर लिया, इसको बोलेंगे Direct ELISA Test. पहले सीरम को डालेंगे, फिर एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को डालेंगे, सबस्ट्रेट को डालेंगे, एंजाइम सबस्ट्रेट की क्रिया करके कलर बनाता है, कलर आया तो पॉजिटिव, नहीं आया तो नेगेटिव, दैट्स इट, खत्म Direct ELISA. आपको खाली इतना ध्यान रखना, Direct ELISA Test में पेशेंट का सीरम डालेंगे, सीरम डालने के बाद डायरेक्टली हम एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को डाल के ये डिटेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं हम लोग, इनडायरेक्ट ELISA. पहले Direct ELISA का आप प्रोसीजर देख लीजिए, जो मैंने आपको बताया ना, ये ये मैं इसका प्रोसीजर एक्सप्लेन करता हूँ। देखो सबसे पहले ELISA प्लेट को लिया जाता है और इसमें मरीज के सैंपल को डाला जाता है ताकि एंटीजन ELISA प्लेट में ऐड हो सके। जो आपने यहाँ देखा ना, ये ये पहले इसमें सीरम डाला तो एंटीजन ऐड हो गया, ठीक है, वही मैंने किया है इसमें, ठीक है। सबसे पहले ELISA, ELISA प्लेट में मरीज के सैंपल को डाला जाता है और एंटीजन इसमें ऐड हो जाता है, ठीक है। ने-, नेक्स्ट देखिए आप, इसमें इंग्लिश में भी एक्सप्लेन करता हूँ। Firstly take ELISA plate and add a patient serum, और पेशेंट का सीरम ऐड कर देंगे। नेक्स्ट क्या करेंगे, अब इस प्लेट में एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को डाला जाता है जो कि एंटीजन से जाकर जुड़ जाती है। वही अभी मैंने आपको बोला ना सिंपली, जैसे कि क्या करा मैंने, एक माइक्रोटाइटर प्लेट को लिया, पहले एंटीजन को डाला, फिर नंबर वन नंबर टू स्टेप में मैं बोल रहा हूँ कि एंटीबॉडी को डालेंगे, कौन सी वाई शेप वाली जो आपने एंजाइम लिंक्ड पड़ी होगी, ठीक है। अब इसमें मैंने क्या करा स्टेप नंबर थ्री में, देखो पहले इंग्लिश में देख लो, now take a enzyme linked antibody which is attach to the antigen, जो कि इसके साथ अटैच हो जाएगी। यही लाइन मैंने इंग्लिश में एक्सप्लेन की हुई है। अब देखो, अब थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पे। अब लास्ट में क्या होता है, आखिरी में सबस्ट्रेट को डाला जाता है जो कि एंजाइम से जुड़कर कलर बनाता है। अब क्या डाल दूंगा मैं ऊपर से, इसमें डाल दूंगा सबस्ट्रेट, ठीक है। सबस्ट्रेट सपोज that ये कलर का सबस्ट्रेट ये आकर इसके साथ यहाँ पर दिख रहा होगा आपको, ये सबस्ट्रेट बाइंड हो गया, ठीक है। अब जब ये सबस्ट्रेट बाइंड हुआ ना तो क्या हुआ, यहाँ पे ये कलर बना लेगा और ये कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। ये डायरेक्टली हम इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए इसे Direct ELISA Test बोलते हैं। इंग्लिश में देख लीजिए, एट लास्ट एड अ, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है थोड़ी, add a substrate which is combined with enzyme and produce a colour, जो कि कलर प्रोड्यूस करता है। फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले एलाइजा प्लेट को लिया जाता है, इसमें मरीज के सैंपल को डालते हैं और एंटी जो ताकि एंटीजन बाइंड हो सके। अब इसमें एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को डालेंगे और ऊपर से सबस्ट्रेट को डाल दिया जाता है, जिससे वो कलर प्रोडक्शन होता है। ये था आपका Direct ELISA का प्रोसीजर, ठीक है। I hope कि आपको ये चीज़ क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट पेज पे मैं बढ़ता हूँ। अब आता है आपका इनडायरेक्ट ELISA Test. अब ये इनडायरेक्ट ELISA Test क्या है, देखो इनडायरेक्ट ELISA Test में एंटीबॉडी का यूज़ करके एंटीजन का पता लगाते हैं, ठीक है। पर इसमें, पर इस टेस्ट में किसी प्राइमरी एंटीबॉडी को यूज़ में लेकर एंटीबॉडी का पता लगाते हैं, इसीलिए इसे इनडायरेक्ट ELISA Test कहते हैं। अब हो क्या रहा है, पहले वाले में अगर हमने देखा था तो पहले वाले में हमने एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को सीधे डायरेक्टली हमने एड करवा दिया था, जुड़वा दिया था एंटीजन के साथ में। परंतु जब हम इनडायरेक्ट ELISA करते हैं तो हम उस एंजाइम लिंक एंटीबॉडी को डायरेक्टली नहीं जोड़ सकते हैं, पहले हमें प्राइमरी एंटीबॉडी को ऐड करना पड़ेगा। प्राइमरी मतलब पहले डाल देंगे, ठीक है। देखिए इसमें पैराग्राफ फॉलो करके हम लोग प्रोसीजर करते हैं। पहले एंटीजन डालेंगे सीरम, सबसे पहले उसमें भी इनडायरेक्ट डायरेक्ट में इनडायरेक्ट में भी ऐसे किया था, डायरेक्ट में भी ऐसे किया था कि हमने पहले पेशेंट का सीरम डाला था तो एंटीजन जुड़ गया था। पर इसमें मैंने स्टेप नंबर टू में देखो यहाँ पे डायग्राम में मैंने इसमें प्राइमरी एंटीबॉडी डाली हुई है, ये एंजाइम लिंक को पहले नहीं डाला, इसीलिए तो मैं इसको डायरेक्ट बोल रहा हूँ ना। उसके बाद मैं डालूंगा नंबर थ्री में एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी और उसके बाद सबस्ट्रेट, एंजाइम सबस्ट्रेट से क्रिया करके कलर बना ले। सब कुछ सेम है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में ओनली इतना सा डिफरेंट होता है कि Direct ELISA Test में एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को डायरेक्टली हम यहाँ पे एंटीजन से जोड़ देते हैं, परंतु इनडायरेक्ट ELISA Test में एंजाइम लिंक वाली एंटीबॉडी को डायरेक्टली किसी एंटीजन के साथ नहीं जोड़ा जाता है। हमेशा हम पहले क्या करेंगे, इसमें प्राइमरी एंटीबॉडी जोड़ेंगे, प्राइमरी एंटीबॉडी फिर एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को जोड़ेगी, फिर कलर बनेगा। हाँ, अगर यहाँ पे पेशेंट के सीरम में कोई एंटीजन नहीं होता तो प्राइमरी एंटीबॉडी भी नहीं जुड़ती, और प्राइमरी नहीं जुड़ती तो ये भी नहीं जुड़ता और कलर भी नहीं बनता, मीन्स कलर नेगेटिव आता तो हम कह सकते कि मरीज को कोई इन्फेक्शन नहीं है। This is a final detection decision होता है antigen antibody reaction test का, फाइनल हम डिसाइड करके बता पाते हैं कि ELISA में एक्चुअल में एंटीजन प्रेजेंट है या नहीं है। आई होप कि आपको इनडायरेक्ट भी क्लियर हुआ होगा। फिर से मैं पैराग्राफ बताता हूँ। सबसे पहले एंटीजन डालो, पेशेंट के सीरम में प्रेजेंट है, फिर प्राइमरी एंटीबॉडी डालो, फिर एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी डालो, फिर सबस्ट्रेट को डाल दो। सबस्ट्रेट जैसे ही डालेंगे वो कलर प्रोडक्शन करेगा, ठीक। अब देखिए procedure of ELISA, direct ELISA test, indirect ELISA test का क्या प्रोसीजर होता है। इस टेस्ट में सबसे पहले ELISA प्लेट में मरीज के सैंपल को डाला जाता है जिसमें एंटीजन ELISA प्लेट में जुड़ सके। वही जो आपको स्टार्टिंग में बोला ना मैंने, सबसे पहले एंटीजन को डाला जाता है, मतलब पेशेंट के सीरम को। इंग्लिश में देख लीजिए, firstly add a patient serum in ELISA plate that antigen can bind with plate, ताकि एंटीजन उससे बाइंड हो सके, ठीक है। डायग्राम भी बनाते चलता हूँ मैं आपको यहाँ पे। ये लिया, वन मिनट में इसको ब्लैक रेड कलर ब्लैक कर देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले एक टेस्ट ट्यूब को लिया आपने, माइक्रोटाइटर प्लेट को लिया, ऐसा समझ लीजिए आप यहाँ पे, वन मिनट, ये आपने एक माइक्रोटाइटर प्लेट के वेल को लिया, ऊपर से आपने पेशेंट को सीरम को ऐड किया तो ये एंटीजन नीचे आके यहाँ पे सरफेस स्पेस में बाइंड हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है, नेक्स्ट स्टेप देखिए, अब इसमें प्राइमरी एंटीबॉडी को डाला जाता है जो कि एंटीजन से जुड़ जाती है, ठीक है। अब हम इसमें क्या करेंगे, ये डाल दी हमने वाई शेप की प्राइमरी एंटीबॉडी। अब क्या बोल रहा है नेक्स्ट स्टेप में, इंग्लिश में देख लीजिए, now add a primary antibody which bind with antigen, जो कि एंटीजन से बाइंड हो जाती है। अब इसमें एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को डाला जाता है और इसमें सबस्ट्रेट को मिलाकर कलर बनाता है। देखो अब इसके बाद दूसरी एंटीबॉडी डाल दूंगा वाई शेप की, ये वाई शेप की एंजाइम लिंक होती है तो इससे कलर करके ये कलर प्रोडक्शन बनाएगी। अगर टेस्ट पॉजिटिव है तो बनाएगी, टेस्ट नेगेटिव है तो कोई कलर नहीं बनाएगी। फिर से मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये इस टेस्ट में सबसे पहले एक ELISA प्लेट को लेंगे, सैंपल डाल देंगे पेशेंट का जो कि एंजाइम प्रेजेंट है। Firstly take, firstly add a patient serum in ELISA plate that can bind with plate. अब इसमें प्राइमरी एंटीबॉडी को डाला जाता है जो कि एंटीजन से जुड़ जाती है। अब इसमें एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को डाला जाता है और इसमें सबस्ट्रेट को मिला दिया जाता है। सबस्ट्रेट क्या करेगा, कलर बनाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट ELISA, sandwich ELISA क्या होती है ये समझिए। इस टेस्ट में प्राइमरी एंटीबॉडी को ELISA प्लेट में जोड़ा जाता है, उसके बाद इसमें मरीज का सैंपल डाला जाता है। देखो सेम चीज़ है, इसमें टेस्ट में प्राइमरी पहले क्या करा, प्राइमरी देखो डायग्राम में पहले मैंने इसमें प्राइमरी एंटीबॉडी को डाल दिया, नीचे देखो ये सरफेस एक ट्यूब है, सबसे पहले प्राइमरी एंटीबॉडी को डाला, ठीक है। आगे पढ़ता हूँ मैं, ऊपर से एंजाइम, ऊपर से मैं पेशेंट का सीरम डालूंगा, ठीक है, ऊपर से ये मरीज का सैंपल डाला जाता है। ये मरीज का सैंपल में ये बीच गोलाकार जो आपको दिखाई दे रहा है ये एंटीजन ऐड हो गया। इसके बाद में एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी का डालूंगा, इसी कारण बीच में एंटीजन होता है और ऊपर नीचे एंटीबॉडी, देखो बीच में एंटीजन ऊपर नीचे एंटीबॉडी।
इसी कारण से यह सैंडविच की तरह दिखता है, इसी कारण इसे सैंडविच ELISA कहते हैं। सैंडविच ELISA बोलेंगे क्यों? सिंपल बात है भाई, ऊपर भी एंटीबॉडी नीचे भी एंटीबॉडी, बीच में एंटीजन, ऐसे ऊपर ब्रेड है नीचे ब्रेड है बीच में उसका मसाला, तो ये सैंडविच की तरह दिखाई दे रहा है, तो साइंटिस्ट ने इसका नाम दे दिया सैंडविच ELISA test. ठीक है, देखिए अब इसमें क्या क्या करूंगा, सब स्टेप देखिए। प्राइमरी, पहले मैंने डाला प्राइमरी एंटीबॉडी को, उसमें ऊपर से डाला मैंने एंटीजन को, फिर से डाला एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी को, और सबस्ट्रेट डाल दूंगा तो एंजाइम सबस्ट्रेट किसे क्रिया करके कलर बना लेगा। अगर ये एंटीबॉडी नहीं जुड़ी, एंटीजन नहीं है, तो कलर भी नहीं बनेगा। आया समझ में आपको? तो ये थी आपके सैंडविच ELISA test. आप अब इसका प्रोसीजर देख लीजिए सैंडविच ELISA का। सबसे पहले प्राइमरी एंटीबॉडी को डाला जाता है जो कि, जो कि जाके जुड़ जाती है ELISA प्लेट से। ठीक है, Firstly add a primary antibody which bind with ELISA plate. देखो ठीक है, मैं ऐड करता जाता हूँ। ये मैंने एक टेस्ट वो लिया है ELISA प्लेट, इसमें मैंने वाई शेप की प्राइमरी एंटीबॉडी को डाल दिया। अब क्या बोल रहा है नेक्स्ट लाइन में ये, अब इसमें मरीज का सैंपल डाला जाता है जो कि एंटीजन से जाकर एंटीजन प्राइमरी एंटीबॉडी से जुड़ जाता है। ये डाल दिया गोल गोल मैंने इसमें एंटीजन, मरीज का सैंपल जो कि जाके जुड़ गया। अब क्या करूंगा नेक्स्ट स्टेप में, इंग्लिश देख लीजिए, इंग्लिश में now add a patient serum that antigen can bind with primary antibody के साथ जुड़ जाता है। अब ऊपर से एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी का डाला जाता है, ठीक है, डाल दो ऊपर से एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी। ये रही वाई शेप की एंजाइम से जुड़ी हुई एंटीबॉडी, और इसमें सबस्ट्रेट को डाल दूंगा, ये डाल दिया सबस्ट्रेट। अब इनका बन गया कलर प्रोडक्शन, और जब ये कलर प्रोडक्शन करेगा तो हमको इजीली विजिबल रहेगा। I hope कि आपको ये तीनों चीज़ें क्लियर हुई होगी। मैं आपको कंपेरेटिव स्टडी बता देता हूँ। देखिए ऊपर है Direct ELISA Test, ये इनडायरेक्ट और ये सैंडविच। देखो डायरेक्ट में क्या करा मैंने, डायरेक्ट मरीज के सीरम को डाला, ऊपर से एंजाइम लिंक एंटीबॉडी को डाला और सबस्ट्रेट को मिलाकर कलर बना लिया। तीन स्टेप, पहले मरीज का सीरम डाला, एंटीबॉडी डाला, कौन सी वाली, एंजाइम लिंक एंटीबॉडी को डायरेक्टली डाला, इसलिए Direct ELISA Test, वो कलर बना लिया। ये डायरेक्ट। इनडायरेक्ट में मैंने मरीज का सैंपल डाला, ऊपर भी यही किया था सेम, पर मैंने इसमें पहले प्राइमरी एंटीबॉडी ऐड कर दी, जबकि डायरेक्ट में मैंने डायरेक्टली एंजाइम लिंक एंटीबॉडी डाली थी, पर इसमें मैंने पहले प्राइमरी एंटीबॉडी को डाला, फिर उसके बाद मैंने एंजाइम लिंक एंटीबॉडी को डाला और ऊपर से सबस्ट्रेट मिला दिया, कलर ऐड हो गया। ठीक है, अब देखो सैंडविच में क्या करा, पहले प्राइमरी एंटीबॉडी को नीचे ऐड किया, जबकि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ELISA में हमने मरीज के सीरम को पहले डाल दिया था ताकि वो इसकी सतह पर जाके जुड़ गया था। बट सैंडविच में पहले मैंने प्राइमरी एंटीबॉडी को डाला, फिर वॉश कर दूंगा, ऊपर से क्या डाल दूंगा, मरीज का सीरम डाल दूंगा, जो एंटीबॉडी देखो कलर एंटीजन का दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे आके जुड़ गया। फिर मैंने ऊपर से क्या डाल दिया, एंजाइम लिंक एंटीबॉडी और सबस्ट्रेट डाल दिया, तो कलर बन गया। अब देखो इसमें ऊपर भी एंटीबॉडी है, नीचे भी एंटीबॉडी है, बीच में एंटीजन है, इसीलिए मैंने इसको बोला है सैंडविच ELISA, सैंडविच की तरह दिखाई देती। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, direct ELISA test, indirect ELISA test और सैंडविच। Direct ELISA test में इतना याद रखो, डायरेक्टली एंजाइम लिंक एंटीबॉडी को एंटीजन के साथ जोड़ा जाता है। इनडायरेक्ट ELISA में प्राइमरी एंटीबॉडी को जोड़ा जाता है, फिर एंजाइम लिंक एंटीबॉडी को जोड़ा जाता है। और सैंडविच में तो आप सैंडविच बना ही देना, पहले एंटीबॉडी प्राइमरी, फिर डाल देना आप इसमें एंटीजन, पेशेंट का सीरम, ऊपर से एंजाइम लिंक एंटीबॉडी, फिर डाल देना सबस्ट्रेट जो कि कलर प्रोडक्शन करती है। I hope कि आपको ये चीज़ क्लियर हुई होगी। Thank you for watching Indian medical lecture. अगर आपको ELISA समझ में आया हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, और आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा, और मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, अगर वहां से भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे प्लीज़ कांटेक्ट कर दीजिए, मैं आपको पीडीएफ सेंड कर दूंगा। Thank you for watching Indian medical lecture.